स्क्रीन पर ये जो तस्वीर देख रहे हैं ये वही लड़का है जो इनका पति है और वो आज इनसे अलग है, इसी देश में कहीं छुप करके बैठा हुआ है। क्यों? इसलिए क्योंकि पहले हत्या की रिपोर्ट दर्ज कराई जाती है, उसके बाद से फिर गुमशुदगी की और फिर बाद में सुलह समझौता की भी बात की जाती है और ये कहा जाता है कि जब तुम मान जाओगी तो हम उस लड़के को तब बुलाएंगे। यानी साफ तौर पर ये पुलिस प्रशासन को गुमराह करके उसको छुपा करके रखे हैं। अगर इस तस्वीर को आप लोग भी कहीं देख रहे हैं, इसका नाम Sanjeev prajapati है, इसका ग्राम जाम है और थाना इसका है सिकरारा और जिला जौनपुर है। तो कहीं देखिए, अगर कहीं देखे तो डिस्क्रिप्शन में नंबर है, उस पर आप कॉल करिएगा और बताइएगा और ऐसे भगोड़े को कम से कम ढूंढ कर निकालिए ताकि दूध का दूध और पानी का पानी हो जाए। 18 साल इसके इस लड़की के साथ गुजारने के बाद आज वो चुप करके चूहों की तरह बैठा हुआ है और सबको परेशान करके रखा हुआ है। हम इस वक्त जौनपुर शहर में मौजूद हैं और हमारे साथ राकेश कुम्हार यानी राकेश प्रजापति हैं और ये उनकी बेटी ranjna prajapati हैं। और हमारे हाथ में एक लिस्ट है और लिस्ट इसलिए क्योंकि मामला जो है बड़ा गंभीर है। 28 मई 2006 में ranjna की शादी होती है Sanjeev prajapati के साथ, जो थाना सिकरारा के रहने वाले हैं और उनका गांव पड़ता है जाम, जिला जौनपुर है। और धीरे धीरे कुछ दिन तक तो सही चलता है, लेकिन बाद में मामला ऐसा बिगड़ जाता है कि अब इनके ससुराल वाले इनके ऊपर अपने पति का हत्या करा कर फेंक देने की आरोप लगाते हैं और स्थानीय थाने में एक एप्लीकेशन दर्ज करते हैं कि हमारी बहू हमारे बेटे को हत्या करा करके उसे कहीं फेंक दी है। और उसके कुछ दिन बाद, महज 6 से 7 दिन बाद एक और एप्लीकेशन पड़ता है जिसमें ये कहा जाता है कि हमारा बेटा गुम हो गया है। यानी इनके ससुराल वाले दो तरह के एप्लीकेशन महज चंद ही समय में एक ही थाने में जमा करते हैं। अब मामला जब हम हमारे संज्ञान में आया तो हमने सोचा समझा कि इनसे बातचीत किया जाए और जानने समझने का प्रयास किया जाए कि आखिर इनके ससुराल वाले भला ऐसा क्यों करते हैं। यही सब जानने के लिए हम आज पहुंच गए हैं जौनपुर के शहर में। सबसे पहले हम ranjna के पिताजी से बात करेंगे। आपके लड़की के ससुराल वाले आपके दामाद यानी इनके पति पर पति का हत्या करा करके फेंक देने का आरोप लगा रहे हैं, पहले इसको कैसे देखते हैं और क्या कहेंगे इस मामले को लेकर, फिर आगे बात करते हैं।
जी। जी। ये उन लोगों का आरोप निराधार है जिसका कोई आधार नहीं है।
हम्म। हम्म।
हम्म, शुरू शुरू में जब लड़के की नाराज़गी की बात आई, यानी हमारे दामाद की नाराज़गी की बात आई कि वह नाराज़ होके जाके अपने घर पे है, हम्म, तब हम बेटी को भेजे।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो बेटी के पहुंचने पर जिस दिन ये पहुंच रही है उसी दिन मेरे दामाद का छोटा भाई अपनी औरत के साथ घर से निकल करके मेन रोड की तरफ बढ़ता है और उसके पीछे मेरे दामाद और उसके ममेरे भाई गाड़ी से उसके पीछे निकले और ये देखते हुए आगे घर पे जाके पहुंचती है।
हम्म। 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 हम्म।
तो जब अपने सास से पूछती है तो वह कहती है हमें नहीं मालूम कहाँ गया है, ये जाके अपने मामा से पूछो।
हम्म।
और फिर उसके बाद अपने पति का हवाला देती हैं कि वह बॉम्बे से आएंगे तब इसके विषय में तुम लोगों से बात करेंगे।
अच्छा।
और बाकी बातें तो हमारी बेटी जो आप बीती है वह बता सकती है।
क्यों आपके ससुराल वाले आपके आप ही के ऊपर इतना गंभीर आरोप लगा रहे हैं कि आपने अपने पति को आपने अपने पति की हत्या करा करके उसे फेंकवा दिया है और फिर कुछ दिन बाद एक एक रिपोर्ट गुमशुदगी की लगाते हैं, तो क्या ये सत्य है कि आपने अपने पति को पति को मरवा दिया है?
जी नहीं सर, हम अपने पति को क्यों मरवाएंगे? अट्ठारह साल से जब हम उनके साथ यहाँ पे बिताए हैं तो आज हम अपने पति को क्यों मरवा देंगे?
हम्म।
और हम अपने पति के आधार पे ही हम थे और हमारे पति हमारे आधार पे थे, तो ये कोई गुंजाइश ही नहीं कि हम अपने पति को मरवा देंगे।
हम्म। हम्म।
ये हमारे ससुराल वाले गलत हमारे ऊपर और लांछन लगा रहे हैं।
ऐसा क्यों? आखिर एक ससुराल वाले ऐसा क्यों आरोप लगाएंगे अपनी बहू पर?
इसलिए हमें तो ये पता नहीं है कि क्यों वो आरोप लगा रहे हैं। जब से हमारी शादी हुई थी तब से हमारे ससुराल वाले हमसे हमेशा जो है कि चिढ़े रहते थे कि वो शहर बाज़ार की वो लड़की है, हम अपने घर में वो चाहते नहीं थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन हमारे नाना, हमारे जो है कि आजी सास, यही लोग हमारी शादी करवाए थे और फिर भी हम उस परिवार में जैसे थे शहर के थे, लेकिन उस परिवार में हम अपने तरीके से या उनके तरीके से ढलने की कोशिश में हमेशा लगे रहते थे कि हमारा परिवार कभी ये ना सोचे कि हम उनके जैसे या उनके गांव में नहीं रह सकते हैं।
हम्म। हम्म।
खेती बाड़ी हुआ, हर तरीके की चीज़ में हम उनके ही जैसे बनने की कोशिश भी की और करते भी थे और अभी तक करते हैं।
हम्म।
उसके बावजूद भी हमारे ससुराल वाले हमारे ऊपर ये आरोप लगा दिए कि हम अपने पति को मरवा दिए हैं, और जो कि ये बात गलत है। हमारे पति हमसे यही कह के गए थे कि हम अपने घर जा रहे हैं, बीस पच्चीस दिन में हम लौट के आएंगे।
कब गए थे आपके पति?
हमारे
आपसे आपसे दूरियां कब बनी थी आपके पति की? कब मतलब आपके घर आपके यहाँ रह रहे थे वो मायके में?
हाँ, हम मायके में यहीं बगल में मायके के भाड़े पे रेंट पे रूम लेके हस्बैंड वाइफ रहते थे।
हम्म।
चाइनीज़ फ्रूट का जो है कि मेरे हस्बैंड धंधा लगाते थे।
हम्म।
हम लोगों का घर आना जाना, काम काज पड़ना या पैसे वैसे की भी जो ज़रूरत होती थी, हम सा, हम लोग सहयोग भी करते थे।
हम्म।
और उसके बाद अट्ठाईस उनतीस मई से मेरे हस्बैंड यहाँ से हमको ये कह के गए कि हम घर जा रहे हैं, बीस पच्चीस दिन में हम आ जाएंगे।
हम्म। 28 मई 2024 को।
जी हाँ, 2024 को।
हम्म।
उसके बाद वो नहीं आए तो हम अपना फ़ोन वगैरह करते थे तो मेरे हस्बैंड रिसीव नहीं करते थे और ना वो हमको कॉल करके पूछते थे कि तुम आना चाहती हो या नहीं।
हम्म।
और हमारे ससुराल जाने के बाद जिस दिन हम अपने ससुराल पहुँचे उसी दिन हमारे ससुराल वालों ने मेरे हस्बैंड को यहाँ से ससुराल से भगा दिया।
अच्छा, आपको लग रहा है कि आपके ससुराल वाले आपके हस्बैंड को यानी आपके पति को कहीं छुपा करके रखा है, ऐसा लग रहा है आपको?
जी हाँ, हाँ। जी हाँ। हमें ऐसा लग नहीं रहा है, हम कंफर्म है कि हमारे ससुराल वाले हमारे पति को कहीं न कहीं वो जानते भी हैं कि वो कहाँ हैं, लेकिन हमें बताने का ज़रूरत नहीं समझ रहे।
हम्म।
हमारे पूछने पे हमारे ऊपर आरोप भी लगा रहे हैं और हमें मतलब फ़िज़ूल बातें, गंदी-गंदी गालियाँ वगैरह भी देते हैं। हमारे पूछने पे कहते हैं कि अगर तुम यहाँ आओगी, बार-बार परेशान करोगी तो हम तुमको ज़लील करके मार के भगा देंगे।
हम्म। ranjna, ऐसा क्यों लग रहा है कि आपके घर वाले ऐसा क्यों कर रहे हैं? इसके पीछे की क्या मुख्य वजह हो सकती है?
मुख्य वजह यही हो सकती है सर, जैसे कि हम उनको ये लगता है कि हम मतलब कि बच्चे वगैरह नहीं हैं।
अच्छा,
अगर वो ये सोच रहे हैं तो ऐसा कुछ भी नहीं है। हमारे पहले शादी हुई थी, उस टाइम हमको बच्चा था।
पहली शादी मतलब?
मतलब हमारी शादी जब हुई थी 2006 में, हाँ, शादी हुई थी तो उसके बाद एक साल बाद मुझे बच्चा था, जो कि मेरी ननद कहीं कि मतलब कि अभी भैया भी पढ़ रहे हैं, आप भी पढ़ रहे हो और अभी तो घर में भी अलगौजी हुई है, पापा भी अभी ढंग से कमाते उमाते हैं नहीं उतना, तो आप अभी बच्चा करके क्या करोगी, तो इससे अच्छा कि अभी आप लोग पढ़ाई करो, हमारी शादी उदी होने के बाद फिर आप बच्चे की प्लानिंग करना।
अच्छा, जब शुरू शुरू में 2006 में शादी हुई थी। हम्म। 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 हम्म।
तो उस समय हमारी शादी तो ऐसे टाइम में हुई थी कि हमें ये सब चीज़ें नहीं पता थी, तो मैं अपने हस्बैंड से कही तो मेरे हस्बैंड हमारा साथ दिए और उसके बाद उन्होंने दवा भी ला के दिया, जो मैंने दवा खाया तो इसकी वजह से वो बच्चा ख़राब हो गया।
बच्चा आपको दवा ले खा करके अपने बच्चे को ख़राब कर दिया।
हाँ। जी हाँ सर।
ठीक है, उसके बाद फिर कभी कुछ 2006 के बाद 2006 में शादी होती है और लगभग आपके हिसाब से 7 या 8 में अपने बच्चा आप, आप जब प्रेग्नेंट हुई तो घर वालों की मर्जी से, ससुराल वालों की मर्जी से अपने बच्चे को ख़राब कर दिया।
जी हाँ। हाँ। जी हाँ।
फिर उसके बाद कभी आप माँ बनने की कोशिश की, आप कभी प्रेग्नेंट हुई उसके बाद?
हाँ सर, हम बहुत कोशिश किए, लेकिन हमारे हस्बैंड मुंबई में पढ़ाई करते थे और हम यहाँ पढ़ते थे मायके में।
हम्म।
तो हम लोग जब एक दो महीने के लिए गांव जाते थे तो वो फिर एक महीने रह के मुंबई चले जाते थे।
हम्म। हम्म।
उतने में भी मेरे ससुर हमेशा उल्टा सीधा बोलते थे कि मेरे लड़के को पढ़ने नहीं देती है, मेरे लड़के को कमाने धमाने नहीं देगी, ये चाहती है कि हमारे पास ही रहें, जो कि ये आरोप भी गलत है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और हमारे ऊपर अंगूठी का भी चोरी लगा के मारपीट भी कर, करने का ये भी कहे थे, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। और उसके बाद जब मेरा दूसरा बच्चा मतलब नहीं रुका तो हम मुंबई जब मेरे हस्बैंड लेके गए तो वहाँ अंधेरी से मैंने ट्रीटमेंट वगैरह चालू किया।
हम्म।
तो मुझे जब दूसरा बच्चा था तो मेरे ममिया ससुर लोग वहाँ पे रहते थे, तो उनके काम काज के कारण ही मैं मतलब कि मैं पानी वगैरह भरती थी उनके रूम में, काम वाम सहयोग करती थी, ससुराल के लोग थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो उसी टाइम मेरा दूसरा बच्चा हमें पता नहीं चला और दूसरा बच्चा भी मेरा ख़राब हो गया, जो कि इस बात को भी ससुराल वाले ही कह रहे हैं कि वो बच्चा नहीं था, वैसे ही कोई दिक्कत रही होगी जो ख़राब हुआ है।
हम्म। हम्म। कब की बात है ये आप, ये जो आपका मुंबई में जो बच्चा था?
ये जो है कि 2014 की बात है।
14 की बात है। ठीक है, 2014 के बाद चलिए वो भी बच्चा ख़राब हो गया।
जी हाँ। जी हाँ।
उसके बाद फिर कभी इसके दरमियान कभी आप, जैसे आज 2024 चल रहा है, लगभग 10 साल हो गए, कभी आप माँ बनी?
हाँ। नहीं सर, फिर भी नहीं वहाँ बनी। फिर उसके बाद भी दोबारा मतलब ट्रीटमेंट वगैरह कराना कराने के बाद और कुछ ऊपरी भी कारण मैंने दिखाया, तो उस टाइम भी जब मुझे दो महीने का बच्चा था तो मेरी एक ही ननद थी, उनके हस्बैंड एक्सपायर कर गए थे, तो मुझे वहाँ नहीं जाना था, लेकिन हम उनके यहाँ गए तो उस टाइम
हम्म। हम्म। अच्छा, जो, जो आपने जि, जिस, अ, जो तांत्रिक से आपने दिखवाया था, जो भी लोग देखते वगैरह हैं, जो ऊपरी जो हवा वगैरह, तो उन्होंने मना किया होगा कि आप कोई कोई मरता है तो वहाँ पे आपको नहीं जाना है जब तक आपका ये ये जो ट्रीटमेंट चल रहा है ना।
हाँ। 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 नहीं जाना है। जी हाँ।
लेकिन आप जब आपकी ननद के पिताजी एक्सपायर किए, अच्छा उनके हस्बैंड, जब उनके हस्बैंड एक्सपायर किए तो आप वहाँ चली गई, तो आप ये मानती हैं कि मतलब हमारा बच्चा वो भी ख़राब हो गया।
नहीं, उनके हस्बैंड। जी हाँ। जी हाँ। हाँ, वो भी खराब हो गया।
चलिए ठीक है, ये तो मानने वाली बात है। अच्छा ठीक है, अब जो हालात हैं, जैसे कि अ, मैं देख रहा हूँ कि अ, उन लोगों ने हत्या की अ, केस 23 जुलाई 2024 में उन्होंने पहले दर्ज कराई और उसके कुछ ही दिन बाद एक और रिपोर्ट दर्ज कराते हैं, उसमें ये कहा कहते हैं कि हमारा लड़का जो है गुम हो गया है।
जी हाँ।
वो महज इसी महीने की 24 तारीख अगस्त 24 में ही उन्होंने ये दो दो तरह के एप्लीकेशन वो लोग क्यों दे रहे हैं कि एक बार हत्या का आरोप लगाते हैं और एक बार कहते हैं कि मेरा बेटा गुम है।
सर उनको देखिए पता है कि मतलब उनका लड़का कहाँ है, तो इसके लिए वो केवल हमें फँसाना चाहते हैं और हमारे परिवार को, क्योंकि हमारा परिवार उनके लड़के को सहयोग दिया, यहाँ पे धंधा पानी लगवा दिए, करने का जगह दे दिए, रहने के लिए भी ठिकाना दे दिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
इसी सब के कारण उन लोगों को ये लगता है कि मतलब मेरा लड़का वहाँ कमाता खाता था तो उसी को सब देता देता है।
अच्छा, अपनी पत्नी के कब्जे में है, अपने ससुराल अपने ससुराल वालों के जैसे सास ससुर के कब्जे में हो गया है हमारा लड़का, इनका हमारा बेटा, और अपनी हमारी उसकी पत्नी जितना करती है उतना ही वो करता है, इसलिए वो लोग अब मतलब आपसे दूरी बनाने की कोशिश कर रहे हैं।
जी हाँ। हम्म। हाँ। हाँ। जी हाँ।
अच्छा, लास्ट बार आपकी अपने पति से कब बात हुई थी?
और अट्ठ उनतीस मई को।
29 मई को। उसके बाद से उनका फ़ोन बंद आ रहा है और आप बात नहीं कर पा रहे हो।
जी हाँ। नहीं, जी हाँ। जी नहीं।
आपने कभी अपने किसी रिश्तेदार या अपने पापा को वहाँ भेजा कि इस पूरे मामले को सॉर्ट आउट करें, बातचीत करके कि आखिर आखिर लोग चाहते क्या ससुराल वाले आपके?
पापा को भी नहीं, हमारे पापा का हार्ट का ऑपरेशन हुआ है तो वो नहीं जाते हैं कहीं, तो इसके लिए हमारे बड़े भैया पापा के बाद वो गार्जियन है।
हम्म। अच्छा।
तो भैया हमारे वो गए थे और हमारे बड़े पापा के लड़के गए थे।
हम्म।
हमारे नाना जो 2006 में हमारी शादी करवाए थे, अभी भी वो हैं, वो गए थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
और कुछ लोग हमारे मामा लोग हैं वो भी गए, हम भी साथ में गए थे।
हम्म।
तो वहाँ पे बातचीत हुई कि आपका लड़का जहाँ भी हो बुला दीजिए, वो क्या चाहता है क्या नहीं, लड़के और लड़कियाँ दोनों के सामने बात सहमति से हो जाए।
हम्म। हम्म।
तो उन लोगों ने कहा कि हम नहीं जानते, मेरा लड़का इसके साथ रहता था और ये कहाँ गया कहाँ नहीं गया ये खुद ही बताएं।
हम्म।
हमारे ऊपर वहाँ आरोप लगाने लगे, उल्टा सीधा बोलने लगे कि मेरे लड़के को मारती पीटती थी, गाली गलौज देती थी, खाना पीना नहीं देती थी, यही सारी चीज़ों का उन्होंने हमारे ऊपर आरोप लगाया।
हम्म। हम्म।
जो लोग पूछताछ करने गए तो कहें कि जब वो उनके ससुर जी आएंगे तो वो अपना बातचीत करेंगे।
हम्म।
हमारे ससुर जी के आने के बाद भी उन्होंने हमें खबर नहीं किया।
हम्म।
तो जब हम लोग यहाँ से गए पूछने के लिए तो मेरे ससुर भी यही आरोप लगा रहे हैं कि मेरा लड़का तुम्हारे साथ अट्ठारह साल से था, कहाँ गया कहाँ नहीं, अब वो तुम बताओ।
हम्म।
तो हम अब हम तो नहीं जानते क्योंकि मेरे हस्बैंड तो यहीं पे आए थे, मेरे पति अपने घर ये कह के कि हम जा रहे हैं अपने मम्मी के पास रहेंगे, खेती बाड़ी का काम बीस पच्चीस दिन में निपटा के आऊँगा।
अच्छा, ये चलिए ठीक है, सारी बातें समझ में आ गई। ये बताइए कि कभी इसके बीच आपने कभी जैसे बच्चे वाली बात को लेकर के हो सकता है कि वो लोग आपसे दूरियां बनाने की कोशिश कर रहे हो कि छूट छपट्टा हो जाए अपना आप अपना देखो, हम कहीं और लड़के की शादी कर लेंगे। ऐसा ऐसा, ऐसा क्या कभी आपको अनुभव हुआ कि ऐसा वो लोग सोच रहे हैं?
नहीं सर, ऐसा तो कुछ हमें नहीं पता चला कि मतलब वो लोग ऐसा सोच रहे हैं।
हम्म।
बीच में हम गेहूँ की कटाई उटाई में गए थे तो उनकी मम्मी भले ही कह रही थी कि दोनों सहमति अगर हो जाओ तो वो भी शादी कर लें, क्योंकि सबको अपना वंश चलाने के लिए चाहिए रहता है।
हम्म। हम्म।
और मैं अपने तरीके से तो पूरी कोशिश कर रही हूँ कि मतलब कि हम उस घर को वारिस दे सकें।
हम्म। हम्म।
और अगर तीन बच्चे हमारे नहीं ऐसे ख़राब होते तो ऐसा तो नहीं है कि मैं हमेशा से ऐसी थी।
बिल्कुल बिल्कुल।
और मैं यही कोशिश करके मैं अपने जो है कि उसी पैसे से जो मेरे हस्बैंड बिजनेस करते थे उसी में से थोड़ा थोड़ा इकट्ठा आई बी एस के आई वी एफ कराने के लिए, हाँ आई वी एफ कराने के लिए सोच रही थी, तो मैं चौवालीस हज़ार रुपये भी इकट्ठा की।
आईवीएफ। हम्म।
और यही है कि हस्बैंड जब हमारे यहाँ से गए तो वो पैसे भी सब साथ में लेके चले गए।
हम्म। हम्म।
और हम अब कि, किसी गुंजाइश कर सकते हैं। और हमारे ससुराल वाले तो केवल मेरे ऊपर मर्डर का केस लगा रहे हैं और गुमशुदगी का। इससे यही पता चलता है कि उन लोगों को मालूम है, लेकिन वो हम हमसे केवल मतलब चाहते हैं कि ये मतलब छुटकारा मुझसे चाहते हैं।
बिल्कुल, एक इन्होंने आईवीएफ का एक जिक्र किया। मैं आपको बता दूं कि एक सहायक प्रजनन प्रक्रिया होती है जो मेडिकल, एक मेडिकल के हिसाब से भी आपको एक बच्चा मिल सकता है जो आपका होगा। और इन्होंने ranjna ने ये भी कोशिश की कि मतलब उस आईवीएफ के हिसाब से घर में हम एक संतान दे सकें, एक वारिस दे सकें, ताकि उसकी कमी ना हो। अगर इस कमी से वो लोग हमें छोड़ने की कोशिश कर रहे हों तो। अच्छा, उसके बाद जैसे बताया कि आपने हमारे घर से हमारे बड़े भैया गए थे, जा कर के बातचीत किया, कुछ रिस्पांस मिला वहाँ से?
जी हाँ।
उन लोगों की मानसिकता समझने की कोशिश की आपने कि वो लोग क्या चाहते हैं आखिर?
नहीं सर, कुछ तो नहीं, लेकिन हाँ ये है कि वो लोग बस यही चाहते हैं, हमसे छुटकारा ही चाहते हैं।
अच्छा।
ये कंफर्म है कि वो लोग चाहते हैं कि मतलब मेरा लड़का ये इसको छोड़े जो इसके मतलब कहने पे चलता था या इसके लिए करता था, हम लोग का सुनता नहीं था। अभी हमारा लड़का ये इसको छोड़ देता है अगर, तो हम अपना धीरे धीरे बाकी का देख के फिर अपने लड़के की दूसरी शादी करवा देंगे।
अच्छा, आखिरी बार आपने हम जब हम आपसे इंटरव्यू से पहले बातचीत कर रहे थे तो आपने एक ऑडियो कॉल की बात हमको सुना रहे थे, उसमें ये था कि कुछ पैसे को लेकर लेन देन को लेकर के, पैसे लेन देन लेकर के करके और इस मामले को रफा दफा कर दिया जाए, वो क्या मामला है?
वो सर हमारे जो ममिया ससुर हैं उनके गांव से कोई आदमी फ़ोन किया था, तो उसने यही कहा कि मतलब कि अगर तुम चाहती हो समझौते के लिए तो तुम समझौता कर लो, तो हम तुम्हारे आदमी को बुला देंगे।
हम्म। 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 हम्म।
और उसके बाद जो है कि हम ऐसे नहीं बुलाएंगे, जब तुम समझौते के लिए राज़ी हो जाओगी तब बुलाएंगे।
हम्म।
और आप और उसके बाद जो है कि जो आपके शादी में सर सामान वगैरह मिला है आप वो सब अपना ले जाइए।
हम्म। इसका मतलब कि वो उनको पता है?
हाँ, उनको सर पता है, लेकिन इसके लिए तो वो सामने नहीं आ रहे हैं, समझौता करना चाहते हैं कि आप अपना जो है कि सर सामान ले जाइए और बीस पच्चीस हज़ार रुपये पैसे का डिमांड भी मत रखिएगा।
हम्म। हम्म।
जो हम आपको बीस पच्चीस हज़ार दे देंगे उसको लेके और आप साइन पेपर भी कर दीजिएगा, उसके बाद हम अपने लड़के को बुला के उस पर साइन करवा के हम आपको कागज़ दे देंगे।
अब थोड़ा सा बात को समझ लीजिए, ranjna के जो ससुराल वाले लोग हैं वो पहले इनके ऊपर अपने इनके ही पति पर खुद इनके द्वारा हत्या करके फेंके जाने का आरोप लगाते हैं।
कुछ दिन बाद, महज 15 से 16 दिन बाद एक और रिपोर्ट दर्ज कराते हैं अपने बेटे की गुमशुदगी की, और फिर बाय फ़ोन जो इन्होंने बताया कि हमारे रिलेशन के माध्यम से बातचीत होती है तो उसमें कहा जाता है कि तुम कुछ पैसे ले लो और तुम अपना देखो, हम अपने लड़के की दूसरी शादी कर लेंगे, लेकिन लड़के को तब लाएंगे जब तुम पूरी तरीके से राजी हो जाओगी। कुछ पैसे दे करके भी ये लोग बातचीत कर रहे हैं। यानी ये लोग स्थानीय प्रशासन को भी गुमराह कर रहे हैं, उनको पता है कि उनका लड़का कहाँ पर है और तभी ये लोग इस तरह की बातें कर रहे हैं कि हम तभी बुलाएंगे जब तुम पूरी तरीके से मान जाओगी। अब ये लड़की 18 साल उस घर में गुजारी है और अब वो लोग इसको संतान न होने की वजह से इसे दूर कर रहे हैं, इसे कह रहे हैं कि तुम अपना किनारा कस लो और उसके लिए महज कुछ पैसे दे करके इससे छुटकारा पाना चाह रहे हैं। अगर उनकी लड़की होती और ये 15 से 20 साल किसी लड़के के साथ गुजारने के बाद और उसे कहा जाए कि तुम चालीस हज़ार रुपया ले लो, पचास हज़ार रुपया ले लो, 4 लाख रुपया ले लो और छोड़ दो, हम किसी और से शादी करेंगे, तो कैसे हो सकता है भला? वो लोग एक बार अपनी बेटी के ऊपर सोच करके देखें। ranjna, क्या क्या चाहती हैं आखिरी बार आप?
मैं यही चाहती हूँ कि मेरे पति चाहे जहाँ भी हो वो आ जाएं। जैसे मैंने उनके साथ अट्ठारह साल बिताया है, उसी तरह जितना मेरा समय बचा हुआ है जो भी है, मैं अपने पति के साथ बिताना चाहती हूँ।
बिल्कुल।
मैं अपने पति के साथ ही रहना चाहती हूँ और रहूँगी भी। और मेरा यही है जो है कि प्रशासन से रिक्वेस्ट है कि वो हमारे पति चाहे जहाँ भी हों उनको बुलाएं और मैं अपने पति के साथ सहमति से रहना चाहती हूँ।
कभी आपने अपनी ब-, ब-, बच्ची को लेकर के स्थानीय प्रशासन से मदद की गुहार लगाई कि मतलब हमारे बेटी का जो मामला उसको सॉल्व किया जाए?
अब यह है कि पुलिस अधीक्षक के पास और माननीय मुख्यमंत्री जी के पास इस प्रकार का जो है ऑनलाइन जो है पत्र भेजा गया था।
हम्म, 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 अच्छा,
इसके बाद पुलिस सक्रिय हुई और वह जो है प्रयास भी की, लेकिन उन लोगों के उल्टा सीधा जवाब से पुलिस प्रशासन भी जो है सकते में आ गई है।
हाँ, सकते में आ गई है।
जी हाँ, और सकते में आ गई है। और इसके अलावा हमारी यही ख्वाहिश है, अगर देश में अगर हर लड़कियों के साथ ऐसा होने लगेगा तो देश का क्या होगा,
हम्म, ऐसा होने लगे, हम्म, वो लड़कियां कहाँ जाएंगी?
देश का क्या होगा, उन लड़कियों का भविष्य क्या होगा। हर लड़की की एक ही ख्वाहिश और एक ही सपना होता है कि हमें परिवार मिले। एक परिवार छोड़ती है तो दूसरे परिवार में वह अपने को खुशहाल जीवन के रूप में खोजती है, देखना चाहती है।
बिल्कुल। स्क्रीन पर ये जो तस्वीर देख रहे हैं ये वही लड़का है जो इनका पति है और वो आज इनसे अलग है, इसी देश में कहीं छुप करके बैठा हुआ है। क्यों? इसलिए क्योंकि पहले हत्या की रिपोर्ट दर्ज कराई जाती है, उसके बाद से फिर गुमशुदगी की और फिर बाद में सुलह समझौता की भी बात की जाती है और ये कहा जाता है कि जब तुम मान जाओगी तो हम उस लड़के को तब बुलाएंगे। यानी साफ तौर पर ये पुलिस प्रशासन को गुमराह करके उसको छुपा करके रखे हैं। अगर इस तस्वीर को आप लोग भी कहीं देख रहे हैं, इसका नाम Sanjeev prajapati है, इसका ग्राम जाम है और थाना इसका है सिकरारा और जिला जौनपुर है। तो कहीं देखिए, अगर कहीं देखे तो डिस्क्रिप्शन में नंबर है, उस पर आप कॉल करिएगा और बताइएगा और ऐसे भगोड़े को कम से कम ढूंढ कर निकालिए ताकि दूध का दूध और पानी का पानी हो जाए। 18 साल इसके इस लड़की के साथ गुजारने के बाद आज वो चुप करके चूहों की तरह बैठा हुआ है और सबको परेशान करके रखा हुआ है। उसके ऊपर हत्या के आरोप लगाए जाते हैं और गुमशुदगी का। घर वालों को, अपनी पत्नी को, अपने ससुराल वालों को, यहाँ तक कि स्थानीय प्रशासन को भी गुमराह करने का काम कर रहा है। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि इस लड़के को कहीं भी देखें तो कृपया डिस्क्रिप्शन में दिए गए नंबर पर संपर्क करें और इसका सही पता बताएं। पुलिस को भी फ़ोन करके बताएं कि लड़का यहाँ पर है, क्योंकि पूरी कहानी को सुनने और समझने के बाद एक कतई नहीं लग रहा है कि उसकी हत्या हुई है या फिर कहीं वो गुम है। गुम खुद उसके घर वालों ने किया है और छुपा करके रखा है, ऐसा अंदाज़ा हम खुद लगा रहे हैं। फिलहाल ये ranjna थी, इनसे हमने बातचीत किया। 18 साल शादी हो गए और आज ये दर दर की ठोकरें खाने को मजबूर है, अपने पति से बात नहीं कर पा रही है और इनके मायके वाले, माफ़ कीजिएगा, इनके ससुराल वाले ये कह रहे हैं कि कुछ चंद पैसे ले लो, 23 से 24 हज़ार रुपये ले लो और तुम अपना रास्ता देखो। हालांकि इस लड़की ने घर के किसी बच्चे को गोद लेने की बात कही है, इस लड़की ने आईवीएफ के माध्यम से बच्चा देने की बात कही है, लेकिन फिर भी ऐसे लोग न जाने उनके दिलो दिमाग पर क्या छाया हुआ है कि इसे दरकिनार करने की कोशिश कर रहे हैं। स्थानीय प्रशासन से भी हमारी गुजारिश है कि इस पूरे मामले को जितना जल्द से जल्द उसे सॉर्ट आउट करे और उसको ढूंढ करके लेकर के आए जो आज अपने आप को बता रहा है कि मैं गुम हूँ। फिलहाल क्या कहेंगे कमेंट करके बताइएगा। शुक्रिया।